हर राजगराने के अपने इष्ठ देव होता है तो मेवड के जिसे इष्ठ देव एकलिंग जी रहे वैसे ही जो दूसरे राजवन से हैं उनके भी अपने इष्ठ देव रहे तो जहां दास नसकार होता है उनकी स्मृति में जो चत्री बनाई जाती वहाँ पर अपने इष्ठ देव को साफित करते हैं और शीव तो आदी देव है तो हर चत्री पर जैसे चाहे मंदौर गर्डन में चत्रियां हो चाहे महासत्यों में हो चाहे यहां हो तो हर चत्री में एक स्चीवलिंग होता है और वो कहते हैं कि उसकी जो पूजा अर्शना होती वो उस आत्मा को बिल के यह है इसके पीछे बाकि दारभी कास्ता के द्रश्टी से लोग यह समझते कि हम भगवान शिव की पूजा कर रहे हैं